नमस्कार। आज हमारा जो टॉपिक Isopleth Method. आइसोप्लेथ जो लाइंस होती हैं, इनको आइसो लाइंस कहा जाता है। इनका उपयोग भूगोल के अलावा अन्य विषयों में भी किया जाता है। आइसोप्लेथ दो शब्दों से मिलकर बना है। ये दो वर्ड्स ग्रीक वर्ड्स हैं, आइसोस प्लस प्लेथोस। आइसोस का मतलब होता है इक्वल और प्लेथोस का मतलब होता है मेजरमेंट। समान जो मान वाली रेखाएँ होती हैं, उनको मिलाने वाली रेखाओं को हम आइसोप्लेथ कहा जाता है। इसको अगर सामान्य भाषा में कहें तो मानचित्र पर किसी वस्तु के समान मान को मिलाकर खींचने वाली जो काल्पनिक रेखाएँ होती हैं, उनको आइसोप्लेथ कहते हैं। इन समान मान वाली रेखाओं को समोच्च रेखाओं की तरह खींचा जाता है। कई प्रकार की समान मान वाली रेखाएँ होती हैं, जैसे आइसोबार्स बार हैं, ये समान दाब वाली रेखाएँ हैं। आइसोथर्म समान तापमान वाली रेखाएँ हैं। आइसोहाइट समान वर्षा वाली रेखाएँ हैं और कॉन्टूर्स समान ऊंचाई वाली रेखाएँ हैं। इसके अलावा भी कई वर्ड्स यूज किए गए हैं, ऐसे आइसोहाइप्स। आइसोहाइप्स मतलब है इक्वल हाइट और इक्वल बैरोमेट्रिक प्रेशर, दोनों ही समान हो तभी आइसोहाइप्स कहा जाता है। इसका जो, जो इसमें ये माना जाता है कि हमारी जो पृथ्वी है स्फीयर शेप में है और इसका जो धरती है वो आपकी फ्लैट या समतल है। इसके अलावा आइसोटोन शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसमें न्यूट्रॉन नंबर बराबर हों तो इस, लेकिन आपको प्रोटॉन नंबर अलग हों, तो इस प्रकार से आइसो लाइंस जो होती हैं वो कई तरह की होती हैं। इनको कई नामों से, इनको, इनको अलग-अलग सब्जेक्ट्स में अलग-अलग नामों से इनको पुकारा जाता है। अब इन आइसो लाइंस को हम किस प्रकार से बनाएंगे उसके कुछ स्टेप्स हैं। सबसे पहले हमारे पास जो, जो भी स्टडी एरिया है उसका हम सबसे पहले क्लास इंटरवल लेंगे, जो हमारा, जो भी हमारे पास शोध का जो विषय है उसका करंट इंटरवल हम डिसाइड करेंगे आइसो लाइंस के लिए। उसके बाद आइसो जो हमारी वैल्यूज हैं, जैसे 36 और 46 वैल्यूज है, इनके बीच में जो हम आइसो लाइंस डालेंगे उनकी वैल्यूज को हम निर्धारण करेंगे, उसको अंतर्वेशन कहते हैं। अंतर्वेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके, जिसमें दिए गए जेड मानों की श्रेणी के बीच मध्य मान की गणना की जाती है, मध्य मान का अनुमान लगाया जाता है। तो इंटरपोलेशन जो मेथड के दो मेथड्स हैं इंटरपोलेशन के, पहला मैथमेटिकल मेथड्स है, दूसरा आपका ग्राफिकल मेथड है। तो हम दोनों ही मेथड से इंटरपोलेशन का हम आपको बताएंगे। नेक्स्ट स्टेप है कि जब हमने ये काल्पनिक मान निर्धारण कर लिए तो इनको हम फ्रेंच, इनको हम फ्री हैंड इन रेखाओं को मिलाएँगे, इनको फ्री हैंड। तो इन्हें वो ये जो लोकेशन जो हमने निर्धारित की है तो इनको हम फ्री हैंड मिलाएँगे। तो ये आपको ज्वाइन करेंगे जो रेखाएँ होती है आइसोलाइन जो अंतर्वेशन क्रिया के द्वारा जो हमने काल्पनिक बिंदु निर्धारित किए हैं उनको हम ज्वाइन करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप की जो जो हमने आइसोलाइंस निर्धारित किए हैं इनके बीच जिसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी और जिस किसी की मिनिमम वैल्यू होगी तो मैक्सिमम वैल्यूज में डार्कर शेड रखेंगे और जो मिनिमम वैल्यूज होगी उसमें लाइटर शेड रखेंगे। तो इसमें हम शेडिंग भी करेंगे। तो इस प्रकार से हम ये स्टेप्स जिसमें हम आइसोप्लेथ मैप का निर्माण करते हैं। अब एक एग्जाम्पल दे रखा है। इस एग्जाम्पल में ये कुछ हमने पॉइंट निर्धारित कर रखे हैं। इस मानो कि ये वर्षा की रेखाएँ हैं जो भी हों, तो हमने ये निर्धारित करके इसमें हम सबसे पहले हम मैथमेटिकल मेथड से हम किस प्रकार से इंटरवेंशन करेंगे वो हम आपको बता रहे हैं। तो ये आपका मैथमेटिकल मेथड है। तो मैथमेटिकल मेथड में क्या करेंगे कि सबसे पहले जो हमने देखा कि हमारे जो मिनिमम वैल्यू कितनी थर्टी टू है, मैक्सिमम वैल्यू सिक्सटी फाइव है, तो मैक्सिमम सिक्सटी फाइव और मिनिमम आपकी थर्टी टू है। तो इसमें हमारे मुख्य रूप से चार कॉन्टूर बनेंगे। पहला कॉन्टूर हमारा होगा सिक्सटी का, फिफ्टी का और फोर्टी का। तो यहाँ से सिक्सटी का बन जाएगा, यहाँ पे फिफ्टी का और यहाँ पे हमारा फोर्टी का कॉन्टूर। तो चार कॉन्टूर बनेंगे। तो अब इन कॉन्टूर को हम कैसे डिसाइड करें, कैसे इन कॉन्टूर को बनाएं, तो इसके लिए सबसे पहले क्या है, ये जो पॉइंट है ये सिक्सटी फाइव का पॉइंट है, ये फिफ्टी एट का है, ये फिफ्टी फोर का है, फिफ्टी सेवन का। तो ये सबसे पहले ये पॉइंट निर्धारित है कौन सा स्थान है, तो ये पॉइंट निर्धारित होने चाहिए। इसके बाद हम ये फिफ्टी, सिक्सटी फाइव और फिफ्टी एट इसको हम घटाएंगे, तो सिक्सटी फाइव फिफ्टी एट घटाए तो सेवन आए। उसके बाद स्केल से इनकी दूरी नापेंगे, माना कि दूरी हमारी टू पॉइंट वन है, तो सेवन की बीच की जो सेवन वैल्यूज के बीच की दूरी टू पॉइंट वन है। तो हम ये देखेंगे इसके बीच में सिक्सटी का कॉन्टूर निकालना, तो फिफ्टी एट और सिक्सटी में अंतर है दो का। तो हम क्योंकि सेवन जो वैल्यूज दिखा रहा है टू पॉइंट वन सेंटीमीटर को दिखा रहा है, तो टू वैल्यूज कितने को दिखाएगा, तो पॉइंट सिक्स आ जाएगा। तो two point one divided by seven into two, तो हमारी वैल्यू आई पॉइंट सिक्स। तो हम यहाँ से जो सीधी रेखा स्केल रखेंगे और यहाँ पे पॉइंट सिक्स को मार्क कर देंगे, तो ये वैल्यू हमारी सिक्सटी को दिखाएगी। अब नेक्स्ट हमारा है सिक्सटी फाइव और फिफ्टी फोर के बीच में कॉन्टूर निर्धारित करना है कि सिक्सटी की वैल्यू कहाँ आएगी। तो सिक्सटी फाइव में फिफ्टी फोर को घटाए तो इलेवन आया। इसके बाद अगर इसके बीच की जो डिस्टेंस हमने निकाली, मानी डिस्टेंस ये थ्री पॉइंट थ्री है, तो हम क्या करेंगे कि इसमें भी वही वैल्यू है कि जो थ्री पॉइंट थ्री शो करता है बराबर इलेवन को, तो इसमें फिफ्टी फोर और सिक्सटी के बीच में सिक्स का अंतर है, तो हमने इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया और इलेवन से डिवाइड किया, three point three into six divided by eleven, तो ये आएगी वन पॉइंट एट। तो इस, इस दोनों के बीच में रेखा करेंगे और यहाँ से वन पॉइंट एट सेंटीमीटर की रेखा खींचेंगे तो ये सिक्सटी को दिखाएगी।
इसी प्रकार से सिक्सटी फाइव और फिफ्टी सेवन की वैल्यू के बीच बीच की वैल्यू निकालना है तो सिक्सटी फाइव में फिफ्टी सेवन को हमने घटाया तो एट आया। इसके बीच की जो डिस्टेंस हमने स्केल से नापी है तो टू पॉइंट फोर आई। तो डिस्टेंस आई टू पॉइंट फोर तो इसमें भी वही मेथड है कि जो आपकी एट वैल्यूज़ दिखाती है टू पॉइंट फोर को तो इसमें जो फिफ्टी सेवन के अंतर सिक्सटी बीच में तीन की वैल्यूज़ का अंतर होगा। तो तीन वैल्यूज़ कितने को दिखाएगी? थ्री वैल्यूज़ कितने को दिखाएगी? Two point four into three divided by eight तो पॉइंट नाइन। तो यहाँ से स्केल इस पॉइंट से इस पॉइंट से रख करके पॉइंट नाइन को मार्क कर देंगे। तो इस प्रकार से हम सिक्सटी का कॉन्टूर बना देंगे। तो ये हमारा सिक्सटी का कॉन्टूर बन गया। इसी प्रकार से इसी मेथड से हम फिफ्टी का भी कॉन्टूर निकालेंगे। इसी प्रकार से हम फोर्टी का भी निकालेंगे। फिफ्टी कॉन्टूर निकालने के लिए क्या है? सिक्सटी फाइव फोर्टी के बीच में डिस्टेंस निकालेंगे और उसके बीच जो हमारा डिस्टेंस मैथमेटिकल मेथड से उसके हम पॉइंट निर्धारित करेंगे। इसका फिफ्टी एट फोर्टी एट के बीच में हम निर्धारित करेंगे। फिफ्टी सेवन फोर्टी फाइव के बीच निर्धारित करेंगे। इधर फोर्टी सेवन थर्टी टू के बीच फोर्टी कहाँ आता है वो निर्धारित करेंगे। फोर्टी एट थर्टी सिक्स बीच फोर्टी कहाँ आता है वो निर्धारित करेंगे। इनकी इनके बीच की दूरी नाप करके इनकी वैल्यूज का अंतर करके हम निकालेंगे। तो इस प्रकार से माना कि हमारी ये प्रकार की कंटूर हैं तो हमने ये कंटूर खींच लिए। मतलब फोर्टी का कंटूर हमने इन मैथमेटिकल मेथड से, इसी मेथड से जो हमने मेथड अप्लाई किया है कि दो वैल्यूज की मान को घटाना, फिर दोनों के बीच की डिस्टेंस स्केल से निकालना, फिर उसके बाद जो वैल्यू जैसे फोर्टी सेवन फिफ्टी के बीच तीन का अंतर है तो वो वैल्यूज वो वैल्यू जितने दिखाती है तो ये वैल्यूज कितने को दिखाएगी। तो इस प्रकार से जो हमने पहला जो बताया स्टेप, फर्स्ट स्टेप से आप सेकंड और थर्ड के कॉन्टूर निकालेंगे। अब हम आते हैं ग्राफिकल मेथड। ग्राफिकल मेथड से क्या निकालना है? ग्राफिकल मेथड भी बहुत ईजी है। इसमें जैसे कि ये 65 की वैल्यू पॉइंट है और ये 58 का पॉइंट है, ये 54 का, ये 57 का, ये 48 का, ये 45 का, ये 47 का, ये 32 का, ये 36 का, 38 का ये पॉइंट है। इसमें हम क्या करेंगे, इनके बीच का अंतर निकालेंगे। 65 से 58 का अंतर निकाला सात, फिर इनके बीच में स्केल से दोनों की डिस्टेंस निकालेंगे, 2.1 है तो 2.1 है, 2.1 में जो वैल्यूज को हम डिवाइड करेंगे तो 0.3 आ जाएगा। तो इनके बीच में एक रेखा खींचेंगे कि जो थ्री पॉइंट टू पॉइंट वन जो रेखा है वो 11 को दिखाता है, तो इसको 11 बार हमें कट करना है। क्योंकि हमें 11 बार इसलिए नहीं कट करना क्योंकि हमें पॉइंट थ्री आपका एक यूनिट को दिखा रहा है, तो हमें 60 तक ले आना। तो पॉइंट एट तो ये है, फिर पॉइंट थ्री का यहाँ मार्क करेंगे 59 हो जाएगा, उसका 60 हो जाएगा, तो हमारी 60 की वैल्यू आ गई। अब इसके बाद इस सेम मेथड यही है कि 65 में 54 घटाया 11 आया, इसमें सेवन सॉरी सेवन खींची जाएंगी, तो सेवन हम नहीं खींचेंगे, सिर्फ तीन खींचेंगे, अब फिफ्टी नाइन हो गया और सिक्सटी हो गया। इसमें सिक्सटी फाइव फिफ्टी फोर में इलेवन का अंतर है, तो हम माना कि ये वैल्यू हमारी थ्री पॉइंट थ्री सेंटीमीटर इसकी डिस्टेंस हमने स्केल से थ्री पॉइंट थ्री डिस्टेंस मतलब नापी थ्री पॉइंट थ्री डिस्टेंस आया, तो डिस्टेंस थ्री पॉइंट थ्री में जो हमारी वैल्यू है इसको हमने डिवाइड किया तो पॉइंट थ्री, तो इसके बीच में भी हम एक सीधी रेखा खींच करेंगे और पॉइंट थ्री का तब तक करेंगे जब तक सिक्सटी का मान पॉइंट पॉइंट फिफ्टी फोर है, फिफ्टी पॉइंट थ्री का फिफ्टी फाइव हो गया, फिफ्टी सिक्स, fifty seven, fifty eight, fifty nine और सिक्सटी। तो हमने यहाँ तक वैल्यू सिक्सटी तक का निकाल लिया। अब इसी प्रकार से थर्ड में भी हमने ये सीधी रेखा, इसकी हमने सिक्सटी फाइव, फिफ्टी सेवन की वैल्यू घटाई, आठ आई, इनको दोनों रेखाओं को मिलाया। मिलाने के बाद इसमें जो वैल्यू आई थ्री पॉइंट टू, डिस्टेंस हमारी थ्री पॉइंट टू आया और थ्री पॉइंट टू में सिक्सटी फाइव, फिफ्टी सेवन में एट का अंतर, तो थ्री पॉइंट टू में एट को घटाया तो पॉइंट फोर आया। तो हम एक इसमें फिफ्टी सेवन और सिक्सटी में तीन का अंतर है, तो तीन बार मार्क करेंगे। Seven fifty eight point four की वैल्यू फिफ्टी सेवन, फिफ्टी एट हो गया, फिफ्टी नाइन और सिक्सटी। तो इस प्रकार से हमारी वैल्यू सिक्सटी की ज्ञात होगी, तो हम इस प्रकार से सिक्सटी का कॉन्टूर बना देंगे। और जो बचा हुआ बची हुई जो वैल्यू है इसको हम इसको हम हटा देंगे, ये बचे हुए जो पॉइंट है। तो हम इस प्रकार से इंटरपोलेशन जो मेथड है उसके द्वारा भी हम मतलब वैल्यूज को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसमें बस सिर्फ हमें दो दो इकाइयों के बीच का डिस्टेंस निकाल मतलब डिस्टेंस निकालना पड़ता है और इनके बीच की हमें क्या कहते हैं डिस्टेंस और इनके बीच के वैल्यूज़ का अंतर निकालना पड़ता है। और डिस्टेंस में वैल्यूज़ को डिवाइड कर देते हैं और जितने दूरी तक हमें जो जो मैं जो हमने लिया है कॉन्टूर उधर तक हम उसको मार्क कर देते हैं। तो ये हमारा सिक्सटी का हो गया, ये फिफ्टी का हो गया और ये हमारा फोर्टी का हो गया। तो इस प्रकार से हम इसी मेथड से हम पूरा कॉन्टूर निर्धारित कर लेंगे। अब इनका, इनके शेडिंग कैसे करनी, शेडिंग के लिए हमें क्या करना है कि जो जो हल्का कलर, जैसे ये वाला कलर आपका हल्का है तो इसको हम पॉइंट से दिखा देते हैं। ये हमने इसको पॉइंट से दिखा दिया, ये आपका बिलो फोर्टी है तो बिलो फोर्टी को हमने इससे दिखा दिया। इसके बाद इससे जो डार्कर शेड है फोर्टी फिफ्टी बीच इसके डार्कर शेड में दिखा दें, तो ये हमने ऐसे करके दिखा दिया, तो ये हमारा थोड़ा डार्कर शेड हो गया। तो हमने इसको डार्कर शेड में फोर्टी टू फिफ्टी को इससे डार्कर शेड में दिखा दिया। इसके बाद इस वैल्यू को इससे और डार्कर शेड में, क्योंकि फिफ्टी सिक्सटी के बीच में आ रही है, तो इससे और डार्कर शेड में इसको हमने दिखा दिया। इसके बाद इसको और डार्कर शेड में, तो इसके इसका इंडेक्स बनाना है, इंडेक्स बना दें। बिलो फोर्टी का इंडेक्स आपका इस तरह से है, पॉइंट रहेंगे सिर्फ, ये बिलो फोर्टी है, दूसरा जो इंडेक्स हमारा फोर्टी टू फिफ्टी है, इसको ऐसे करके करेंगे। ये फोर्टी टू फिफ्टी है तो इसमें हम ये कर देंगे। ये फोर्टी टू फिफ्टी है। तीसरा इंडेक्स फिफ्टी टू सिक्सटी है तो फिफ्टी एंड सिक्सटी को हमने इस तरह से कर दिया। ये फिफ्टी टू सिक्सटी है और ये वाली वैल्यू हमारी फिफ्टी टू सिक्सटी और सिक्सटी एंड अबव तो इसको हम सिक्सटी एंड अबव कर देंगे। तो इस प्रकार से इंडेक्स बना करके हम शेडिंग के द्वारा जो आइसो लाइंस होती हैं, उनके बीच में शेडिंग कर देते हैं और शेडिंग करने के बाद में हम इसको हम इसमें इंडेक्स बना देते हैं और आइसोप्लेथ मैप ये आपका प्रिपेयर हो गया। Thank you.